मेरे चैनल पर दिवाली सीरीज चल रही है, जहां हम हर रोज एक दिवाली की रेसिपी पोस्ट कर रहे हैं, वैसे तो दिवाली के टाइम पर सबके बास हजारों काम होते हैं और समय बहुत कम होता है, तो इसलिए आज हम ये इंस्टन कोकोनट लड्डू बनाएंगे, जो आप आखरी समय में भी बना सकते हैं, इसको बनाने में हमें सिर्फ 10 मिनिट लगेंगे, एक पैम में हम डालेंगे देसी घी, और इसको गरम करने के बाद मैं इसमें डालूंगे ड्राइड डेसिकेटेड कोकोनट, ये मैं ड्राइड कोकोनट ले रही हूं, आप चाहें तो फ्रे लड्डू है, मैंने मिल्क के साथ भी बनाए है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी, आप चाहें तो वो कोकनट लड्डू की रेसिपी भी चेक कर सकते हैं, अब आप देखिए, ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है, आप अगर नोट करेंगे, इसका कलर भी स्लाइटली चेंज हुआ है, इसमें अब मैं डालूंगी कंडेंस मिल्क, ये होम मेट कंडेंस मिल्क है, तीन इंग्रीडियन से बनाया है, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी, अब आप इन सब को अच्छे से कंबाइन करें, ये बहुत ही बड़िया लड़ू बनते हैं, आप इसको बनाएं बनाएं तो मुझे इंस्टाग्राम पे आरतीमदान हैश्टाग से जरूर टैग करें, और वहां मुझे फॉलो भी करें, मैं बहुत सारे फूड रूलेटेड अपडेट्स वहां लगाता है, डालती हूँ, अब आप देखें, ये मिक्शर हो गया है, इसमें अब मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा दूद, ये बहुत इंपोर्टन्ट है, बहुत सारे लोग नहीं डालते, बट मैं हाइली रिकमेंड करूँगी, क्योंकि इससे जो आपके लड़ू है, उसमें एक मॉइस्चर आएगा वो आपके सॉफ्ट बनेंगे, अगर आप सिर्फ कंडेंस मिल्क डाल के बनाएंगे, तो वो थोड़े हाड बन सकते हैं, अब आप देखें, हमारा मिक्शर बिल्कुल अच्छा हो गया है, मैंने इसको तीन से चार मिनट तक भुना है, अब अगर इसके आप कंसिस्टेंसी करेंगे, आप देखें, मैं हाथ में पकड रही हूँ, तो इसकी एक बॉल बन रही है, इसको अब निकाल दूँगी एक बोल के अंदर, हम इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, अब इस पॉइंट पर ये गरम है, अब जब तक हमारा कोकोनट लड़ू का सब्सक्राइब कीजिए और बेला इकन को दबाईए, ताकि जब भी हम कोई दिवाली रेसिपी पोस्ट करें, आप उसको मिस नहीं करें, अब आप देखें, मैंने इसको 10 मिनट तक ठंडा करने को रखा था, ये अभी लूक वाम है, अब हम इसके लड़ू बनाएंगे, एक बार आप इस तरह से अपने हाथ में करें और फिर आप रोल करें, ड्राइ डेसिकेटड कोकोनट के अंदर एक बार फिर ये दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं ऐसे करने के बाद, तो आप देखिए, ये हमारा लड़ू तयार है, इसी तरह से आप सारे अपने इंस आपको आज की ये हमारी दिवाली सीरीज की इंस्टन कोकनट लड़ू रेसिपी पसंद आई है, तो बात करते हैं कुछ टिप्स के बारे में, अगर आपको किसी भी पॉइंट पर लगे कि आपके लड़ू का मिक्षर थोड़ा ड्राय है, तो इसमें थोड़ा से दूद और आप करें क्योंकि अगर आप सिर्फ कंडेंसमल डाल के बनाएंगे तो आपके लड़ू थोड़े ड्राय हो सकते हैं, तो दूद आप उसमें थोड़ा सा जरूर डालिए, आप इन लड़ूों को एंजोई कर सकते हैं, पूरे 10 दिन तक इनको एर टाइट कंटेनर में, रेफ स्थिप णप कर लाई में इनको एंचे हैं, व्ली तक आप कर लाईब आप साओी को लंआगे रिस क्रीष तक पृष्ट एंगे नगजे बिस में इनको धर एंजे के व्लीटित हैं, कर वेझा़े तके लिएए पस्या हैं, इनको आपके लिएके में जगयान वेशने